चुनाव से पहले आगर मालवा में बीजेपी को बड़ा जटका लगा है चुनाव करीब आते ही बीजेपी के बड़े नेता या तो पार्टी छोड़ रहे हैं या फिर दल बदल रहे हैं इसी कड़ी में सुसनेर से पुरू विधायक रह चुके संतोष जोशी ने बीजेपी क की मुश्कीले बढ़ा सकता है जोशी ने सुसनेर विधानसवास से निर्दली चुनाव लड़ने का ऐलान कर दिया है उन्होंने कहा कि सुसनेर में पिछले 10 सालों से विधायकों के कारेकाल से नाराज होकर उन्होंने पार्टी से इस्तिफा दे दिया है सुसनेर चेतर में एक उफाभूग यूसाफ सब्द के सकते हैं कि गाह हो चाय सहर हो चाय वेक्ति हो चाय समाज हो सम में एक निराशा का भाव है और अभी में शिरान चर्ण पादु का पूजन के माध्यम से गाउंगा हो गया तो चर्ण पादु का पूजन में जितनी सद् लोगों ने भाग लिया लेकिन उस गाव में प्रते गाव में कह सकता हूं कि दस्पिस लोग ऐसे तो दिरे से मुझे कान में कह जाते थे कि भाई साफ इस बार मत चुकना हम परेसान हो गया हमारी कुछ उनने वाला नहीं है तो एक दरह से पुरे छेते में अराजक्ता का वात विधायक संतोष जोशी सुषनेर विधानसवा शेत्र से साल 2008 में विधायक और गौसवर्दन बोर्ड के उपाध्यक्ष रह चुके हैं फिलाल विधानसवा शुनाओ को लेकर बीजेपी बहले ही अपनी पहली सुची जारी कर चुकी हो पर ये उसके लिए मुसीबत बनती दिख रही है कई उमीदोरों को अपने ही कारेकरताओं का विरोज जिलना पड़ रहा है फिलाल बेजेपी पुरारे नेताओं को मनाने में काम्याब होती नहीं दिख रही है यही वज़ा है कि पुरुविधायक संतोज जोशी ने भी पार्टी से किनारा कर लिया है आगर मालवा से प्रमूत कारपेंटर की रिपोर्ट हैंपी तक